अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे मेरे हस्बैंड है ना, बैठ के फ़िटिंग की तैयारी कर रहे हैं बोर्ड पे। तो हमारे घर में है ना, क्या नाम से, जैसे छोटे मोटे घर के कुछ भी काम होते हैं फ़िटिंग के या किचन के प्लेटफार्म वगैरह, तो वो मेरे हस्बैंड खुद ही कर लेते हैं। माशाल्लाह से उनको ये सारे काम आते हैं। तो आपको मैंने दिखाया भी है कि किचन में एक बार मेरे काम हो रहा था, प्लेटफार्म बन रहा था, तो तब भी मैंने आप लोगों को दिखाया था कि प्लेटफार्म वगैरह उन्होंने ही बनाया था। तो यहाँ पर वो फ़िटिंग भी कर रहे थे और साथ ही साथ मैं किचन में खाना भी बना रही थी और बर्तन वगैरह भी काफ़ी इकट्ठे हो गए थे। तो फिर मैं बर्तन भी धो रही थी और साथ में सालन का भी देखती जा रही थी, क्योंकि आजकल काम इतने ज़्यादा हैं कि बिल्कुल ही फुर्सत नहीं मिल रही है। घर की साफ़ सफाइयों में भी लगे रहते हैं और फिर घर के काम भी देखना रहते हैं, साथ में बच्चों का भी हैगा स्कूल वगैरह, तो सब कुछ देखना पड़ता है, हिसाब किताब से सब चीज़ की तैयारी करना पड़ती है। तो यहाँ पर मैं बर्तन वगैरह भी साफ़ कर रही हूँ, काफ़ी इकट्ठे हो गए। तभी हम लोगों ने चाय वगैरह बना के पी थी ना, तो चाय के भी हैं और बेटे के है ना स्कूल के टिफ़िन का भी है, आप देख रहे होंगे उसमें टिफ़िन भी है बेटे का, तो टिफ़िन भी धो रही थी और भी चीज़ें थी। तो किचन में भी थोड़ा बहुत फैलावा हो रहा था, तो वो भी साथ ही साथ में समेटती जा रही थी। फिर अगर हमारा किचन फैला पड़ा रहता है ना, तो फिर किसी काम में दिल भी नहीं लगता, इसलिए मैं किचन साथ ही साथ समेटती जाती हूँ। यहाँ पर देखिए साथ में मसाला भी देखती जा रही हूँ, अंडे भी फ्राई कर रही हूँ कि है ना सारे काम फटाफट से निपट जाएँ। सब कुछ होने के बाद खाना वगैरह खा लिया था हम लोगों ने। फिर मेरे हस्बैंड काम कर रहे थे, मेरा आईना तो वैसे भी बहुत पुराना था और आधा तो वो टूट चुका था, थोड़ा बहुत बचा कुचा था ना, तो वो भी हमारा आईना टूट गया था। तो फिर मैं आईना देखने आई थी यहाँ पर, तो वो चेक कर रही थी कि मुझे कौन सा चाहिए कौन सा नहीं। तो माशाल्लाह से यहाँ पर आईने वगैरह तो सारे अच्छे थे, तो मैं सब चेक कर रही थी। यहाँ पर लाइटिंग वाले भी थे और ऐसे टच करने वाले भी थे और ऐसे फूल पत्ती बने हुए हैं ना, ये डिज़ाइनों वाले भी थे, पर मुझे सादा सिंपल चाहिए, तो वो मैंने बोल दिया है सादा सिंपल लेके आने के लिए। तो उसमें जो भी कुछ फिनिशिंग वगैरह होती है ना, तो वो करेंगे, फिर कल हस्बैंड लेकर आएंगे जाके, क्योंकि मैं गई थी साथ में बाइक पे, तो मैं नहीं वो लेके आ पाती, इसलिए मैं नहीं लेकर आई। फिर आगे चलते ही हम लोगों ने ना बिरयानी ले ली थी घर पे खाने के लिए, क्योंकि खाना हम लोगों ने खा लिया था, लेकिन फिर भी बिरयानी ले ली थी। फिर घर पे जाके हम लोगों ने बिरयानी वगैरह खा ली थी। और ये रात का टाइम है, तो हम लोग है ना ठंडा ठंडा मौसम था ना, आजकल काफ़ी ठंडा मौसम हुआ है, तो फिर मैं वो कर रही थी, चाय बिस्कुट खा रही थी। फिर मेरी वीडियो यहीं तक है आज की, और अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक।